नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel sl teach में। दोस्तों आज एक बार फिर से मैं जो है आपके लिए class 10th के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लाया हूँ social science के। दोस्तों ये क्वेश्चन जो है अंक 3 के लिए है, इससे पहले यानी कि ये जो है ये पार्ट 2 है, ठीक है। पार्ट 1 का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और आई बटन पर भी मिल जाएगा, आप वहाँ से जाकर उसे देख सकते हैं। दोस्तों आपको अगर 90 प्लस या 95 प्लस मार्किंग करनी है तो आपको इन सभी क्वेश्चंस को याद करना पड़ेगा जितनी मैं वीडियो बनाऊंगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की। तो अभी जो है मैंने 3 की बनाई है और 2 की मैंने पहले ही बना दी थी, तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से जाकर उसे पहले देख लें, उसके बाद ही इस वीडियो को देखें, तभी आपको फ़ायदा होगा, ठीक है। क्योंकि आप अगर उन्हें नहीं देखेंगे, सिर्फ ये वीडियो देखकर जितने क्वेश्चन याद कर लेंगे तो आप 95 मार्क्स गेन नहीं कर सकते, क्योंकि पेपर में केवल 3 नंबर के ही सारे क्वेश्चन नहीं आते हैं दोस्तों। पेपर में 2 नंबर के भी क्वेश्चन आते हैं, 1 नंबर का भी आता है, 2 नंबर का भी आता है। तो आपको इसे जो है जरूर से ज़रूर याद कर लेना है उन, उन क्वेश्चंस को भी। और आगे जो वीडियो आएगी जैसे कि दोस्तों पार्ट 4 होगा जिसमें मैं अंक 4 के लिए बताऊंगा, तो वो भी आपको देखनी है, उसे भी पूरा याद कर लेना। और उसके बाद अंक 5 के लिए जो बताऊंगा उसे भी कर लेना है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन आप अगर हमारे चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ में बेल आइकन दबाना ना भूलें। दोस्तों इसमें सबसे पहला क्वेश्चन निकल कर आता है कि सामाजिक वानिकी योजना क्या है। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको इस क्वेश्चन को तो जरूर याद कर लेना है, ठीक है, कि सामाजिक वानिकी योजना क्या है। नेक्स्ट आता है दोस्तों वनों से होने वाले प्रत्यक्ष व अप्रत्यक्ष लाभ लिखिए, ठीक है। दोस्तों अगर आप सोच रहे हो कि ये क्वेश्चन बहुत बड़ा है तो आपको क्वेश्चन में केवल इतना ही पूछा जाएगा कि वनों से होने वाले प्रत्यक्ष लाभ लिखिए, ठीक है, या फिर आपसे पूछा जाए कि वनों से होने वाले अप्रत्यक्ष लाभ की लिखिए। दोस्तों दोनों में से कोई सा एक ही पूछा जाएगा, तो इस बात का आप जरूर ध्यान रखें, ठीक है। या तो आप प्रत्यक्ष लाभ याद कर लें वनों से होने वाले, या फिर वनों से होने वाले अप्रत्यक्ष लाभों को याद कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों मानव जीवन में मृदा का क्या महत्व है, लिखिए, ठीक है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि रबी व खरीफ फसलों में अंतर स्पष्ट कीजिए। दोस्तों आपको ये भी याद रखना है कि आपको अंतर जो है याद कर लेने हैं, क्योंकि अंतर ज़्यादातर आते हैं, ठीक है। जैसे इंपॉर्टेंट अंतर होते हैं उन्हें आपको जरूर से जरूर याद कर लेना है। नेक्स्ट है दोस्तों खनिज पदार्थ का क्या महत्व है, ठीक है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको इसे भी याद करना है कि खनिज पदार्थ का मानव जीवन में क्या महत्व है। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों आधुनिक युग में लोहे का क्या महत्व है, ठीक है। लोहे क्वेश्चन को दोस्तों वो आपसे ऐसे ही पूछा पूछ सकता है कि लोहे और इस्पात, इस्पात यानी स्टील, दोस्तों दोनों का जो है ऐसे ही भी पूछा जाता है कि आधुनिक युग में लोहे, लोहे इस्पात उद्योग का क्या महत्व है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों हरित क्रांति से आप क्या समझते हैं। दोस्तों बहुत ही important question, super most important question है ये कि हरित क्रांति से आप क्या समझते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आता है दोस्तों भारतीय शासकों में असंतोष के क्या कारण थे, ठीक है। तो जो भारतीय शासक थे उनमें जो है असंतोष फैला था उस समय पर, उसके जो मुख्य कारण थे आपको वो ही बताना है। नेक्स्ट आता है दोस्तों उद्यानिक विकास कार्यक्रम के प्रमुख प्रावधान बताइए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, अठारह सत्तावन स्वतंत्रता संग्राम को प्रथम स्वतंत्रता संग्राम क्यों कहा जाता है? दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये सुपर मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, आपको इसे जरूर याद कर लेना है। ठीक है, क्योंकि ये क्वेश्चन अठारह सत्तावन के संग्राम से रिलेटेड ज़्यादातर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों, अठारह अठारह सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम की असफलता के क्या कारण है बताइए। ठीक है, तो आप समझ सकते हैं कि आपको पता होगा कि ये स्वतंत्रता संग्राम जो है वो विफल हो गया, तो उसकी असफलता के कारण आपको बताना है। नेक्स्ट है दोस्तों, टिप्पणी लिखिए। तो ये ता, तात्या टोपे और रानी लक्ष्मीबाई। दोस्तों एक और होती है, आप उसे भी याद कर सकते हैं। दोस्तों मैं उसका नाम बुलवाया हूँ, ठीक है, आप अभी जो है इन दोनों को जरूर कर लें। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों, अंग्रेजों के आर्थिक शोषण की नीति ने भारतीय कुटीर उद्योग को कैसे प्रभावित किया है? दोस्तों ऐसे क्वेश्चन को आपको जरूर से याद करना है, ये इस बार आने की ज़्यादातर चांस है। नेक्स्ट आता है दोस्तों, श्वेत क्रांति व पीत क्रांति में अंतर। ठीक है, आपको बोल चुका हूँ दोस्तों, अंतर आप ज़्यादा से ज़्यादा कर लें, ठीक है, याद हो सकें तो अंतर ज़्यादातर आ जाते हैं। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो ये क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पर 19वीं शताब्दी के अंतिम दशक में किन कारणों से उग्र राष्ट्रवाद को प्रोत्साहन मिला? ठीक है, तो आपको इस क्वेश्चन को अच्छे समझना और इसे सॉल्व भी करना है। नेक्स्ट है दोस्तों, भारतीय अर्थव्यवस्था में कृषि के योगदान को समझाइए। दोस्तों बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है, इसे आपको जरूर से याद कर लेना। सुपर मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है कि भारतीय अर्थव्यवस्था में कृषि के योगदान को समझाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, जल संरक्षण क्यों आवश्यक है, उपायों का वर्णन कीजिए। ठीक है, आप समझ इसको आपको कर लेना है दोस्तों कि जल संरक्षण क्यों आवश्यक है, इसके उपाय लिखिए। नेक्स्ट आता है दोस्तों, वन्य प्राणी संरक्षण के उपाय बताइए। ठीक है, ये पूछा गया था दोस्तों शायद लास्ट ईयर। ठीक है, तो आपको इसे जरूर याद करना है, वन्य प्राणी संरक्षण के उपाय। नेक्स्ट आता है दोस्तों, कांग्रेस की स्थापना के क्या उद्देश्य थे, लिखिए। दोस्तों इस क्वेश्चन को आपको जरूर से याद कर लेना और दोस्तों आपको जो है आगे के पार्ट आएंगे उसे भी देखना है और इस चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब जरूर कर दें और साथ में बेल आइकन दबाना ना भूलें। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों, भारत में बसने वाले यूरोपीय अंग्रेजों ने इल्बर्ट बिल का विरोध क्यों किया? नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों, भारत में भारत में राष्ट्रीय जागृति के विकास में पश्चिम विचार और शिक्षा ने क्या भूमिका निभाई? इसके बाद अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, हरित क्रांति की मुख्य विशेषताएं लिखिए। और दोस्तों सबसे लास्ट का क्वेश्चन आता है कि रॉलेट एक्ट क्या था, समझाइए। ठीक है, तो बस दोस्तों यही कुछ क्वेश्चन थे जिनसे आप जो है अच्छे नंबर पा सकते हैं आपके बोर्ड एग्जाम में। तो आपको इन्हें याद जरूर कर लेना है और इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, जिससे आप ऐसी ही कुछ और वीडियो भी पा सकें। तो इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।